मासिक शिवरत्री आती है बोलो आतिक में आती है अरे जमके तो बोले जरा आती है ना श्राद्धपक्ष में मासिक शिवरत्री आती है सायद एक तेरा क्टुम्बर की पढ़ना चाहिए गवाब मासिक शिवरत्री आती है इस्राद्पक्ष में निसिया अर्का सुर को मालूम नहीं पड़ा कि कैसे दिन निकलते गये निकलते गये निकलते गये एक स्वेत्पुष्प तार्का सुर्थ तोड़ कर लेकर आए करें के तारकासुर को नहीं मालुम था कि श्राड्ध पक्ष में शिवात्री के दिन आज तारकासुर्थ सुfloुष देवदीद महादेव को समर्पित कर ला यह थे तारकासुर को । हरता सुनिर को माल lasts ती को घए लेता लोग के उधे राटके को जानते थे भाई इो डुको धर oy गऴ सही है कि गलत केवल एक श्वार्ट कर दो यह महाशिवरात्री होती है शु त्व दीरे दीरे सुनते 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 शिवरात्री के महत्व को लोग जाने एक शिवरात्री के पुष्प का बर्णन क्या करता है हमारा शास्त्र शिवरात्री का एक लोटा जल क्या बर्णन करता है हमारा शुमहाप्री एक पुष्प का ज्यानन्द है एक पुष्प का क्या रस्तत्व है इश्यू महापुराण की कथा बढ़नेंगे भगवान देव दिन महादेव की कथा थार का सुर को नहीं मालूम की शिवरात्रियम श्राद्ध पक्ष की इसके समर्ण में नहीं आ पाया कि यह श्राद्ध पक्ष की शिवरात्री इस शिवरात्री की कितनी महतवता होती है श्यू महापुराण की कथा करती है भाई कि श्राद्द पक्ष में पढ़ने वाली शिवरात्री का इस्मरण जरूर करिए गए किसी नारी को अगर 32 साल भी शादी को हो गए हो और संतान नहीं हो रही है 30-35 साल हो गए 32 साल हो गए 28 साल हो गए 15 साल हो गए 20 साल हो और संतानका सुख नहीं हो तो श्राद्द पक्ष की श्रीवरात्री की बड़ी माहत्रता है बड़ी माहत्रत अ वह पूंसरी का बड़ा मात्रत अ थारकत्र शुर्व जान नहीं पाए कि आज श्राद्द पच्छ की शिवरत्री है केवल एक स्वेद पुष्ट केवल एक सफेद फूर तारकसुर्ण ने लेकर आय और बाबा देवा दिद्य महादेव का जो सुरूप था भागवान शंकर का जो शुरूप पर देवा दिद्य महादेवने समर्पित करें एक सफेद पुष्प एक स्वेद पुष्प देवा दिद्य महादेव को समर्पित करें भागवान शंकर को समर्पित करें उसका फ्थल क्या हुआ कि आप लोग भी निवेदन हैं रयास करना पहले देख लेना सायद हमारे इसाब से तो 13 अक्तुम्बर को शिवरात्री होना चाहिए और वी आपके आँके विदवजन पंडित जिन से पूछ लेना नी तो पंचांग में या कलेंडर में देख लेना कि अक्तुम्बर की श्राद पक्षकी शिवरात्री कपकी है जितने लोग आस्था चेनल पर सुन रहे हैं जितने लोग फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हैं जितने लोग इस कथा पंडाल में जो दिल लगाकर और ध्यान लगाकर सुन रहे हैं आप लोगों से निवेदन प्रयास करना है एक सफेद कुष्प एक स्वेद कुष्प कर दिए-ष्च बभाबा दीद्य्य महदेव को तेरह अक्टूमसुबर को अगर सिवरत्त्री है तो श्राढ्दपच की श्राद्री के दिन बभाबा देव दिए महादेव पो एक सुपष्छ समर्पित करदेने पर अपने मन की नह श्राइब करकर बाबा देव ब्राह्मन जनने काहा हूं कि पित्रदो जादा है या घर में शुपकारे नहीं हो रहा या तकलीफे जादा हो रही है कोई बड़ी बिमारी ने अगर घेर लिया है कोई बड़ी तकलीफ सामने आ गई हो तो उनको भी निवेधन करूंगा कि प्रयास करना कि एक सफेद पुष्प अपने हाथ से बाबादेव दियों महादेव को समर्पित करें उसके बाद तुम्हें जो बड़ी बिमारी है उसकी जब शिवरात्री पर आप समर्पित कर दो एक महीना पूर्ण हो जाए आगले महीन की शिवरात्री आये श्राद पक्ष की शिवरत्री जाएगी अक्तुमबर की फिर अगले महीने की जब शिवरत्री आये तो उसके पहले आपकी जो बिमारी है उसकी एक बडादिस παराना जाने बाबवा देव अधिद्यम महाद्यू उस बिमारी को स्माप बितhell कि स्वेट पुष्प कि भगवान शंकर का जो श्राद्ध पक्षका जो शिवरातरी है उस पर जो स्वेट पुष्प की परिवाशन उसको हमें जानना है उस परिवाशन